तो welcome है दोस्तों, नमस्कार है आप सभी का। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Ranchi UNIVERCITY का कंप्लीट syllabus जो कि कॉमर्स के लिए रहने वाला है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। पहले मैं इन्फॉर्मेशन दूंगा, उसके बाद इस वीडियो को आगे बढ़ाऊंगा। देखिए, Ranchi UNIVERCITY झारखंड राज्य का सबसे प्राचीन यूनिवर्सिटी है, ठीक है। 1960 में स्थापना हुआ था। और इसमें आपका बात करें तो कॉमर्स का जो है सेक्शन, ठीक है, एक मिनट यार, आंख में क्या घुस गया, ठीक है, लाइन कट गया। तो कॉमर्स जितने भी लोग रखे हैं, ठीक है, b.com कर रहे हैं। और सेशन आजकल आपको मालूम है कि 4 साल का ग्रेजुएशन हो गया है। इसमें आपका सेशन, मैं जो सेशन बता रहा हूँ इसको ध्यान में रखिएगा, 22 से 26, ठीक है, 2022 से 26, 23 से 27 और आने वाले जितना भी है इसके बाद 24 से 28 और आने वाला फ्यूचर में जितना भी है, जब तक syllabus चेंज ना हो जाए, ठीक है, तब तक से सभी का काम देगा। कॉमर्स जितने भी करेंगे b.com, उन सभी का ये syllabus, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा हुआ भी है अपग्रेडेड, ठीक है। अब देख लेते हैं तो 22-26 वालों का सेमेस्टर 3 से शुरू होगा, बाकी सबका सेमेस्टर 1 से syllabus, ठीक है, क्योंकि उनका syllabus पहले दूसरा था, बाद में इसके साथ मर्ज कर दिया गया। तो चलिए देखते हैं, इसमें आप लोग देखिएगा यहाँ पे ऑनर्स पेपर का syllabus, ठीक है, और 4 साल का पूरा का पूरा यहाँ पे syllabus दिया हुआ है। एक एक करके समझेंगे सब कुछ। सबसे पहले यहाँ पे आपको पेज नंबर देखना है और पेज नंबर के अकॉर्डिंग आपको जाना पड़ेगा, अदरवाइज आप यहाँ पे खोजते रह जाइएगा, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए, जैसे सेमेस्टर 1 में अगर आप पढ़ाई कर रहे हैं, ठीक है, फर्स्ट सेमेस्टर में, तो आपको देखना है पेज नंबर 17 में आपका मेजर पेपर 1 रहेगा, यानी कि ऑनर्स पेपर, ठीक है, और इसमें आपको पढ़ना है फाइनेंशियल अकाउंटिंग। नेक्स्ट है आपका यहाँ पे आ, सेक का पेपर जो कि रहता है सेमेस्टर 1 में ही सेक का पेपर रहता है आपका कॉमर्स में। तो यहाँ पे सेक का पेपर है और सेक में आपको ऑफिस मैनेजमेंट के बारे में पढ़ना है सेमेस्टर 1 के लिए, ठीक है, कॉमर्स। वहीं पे सेमेस्टर 2 में आपको देखिए कंप्लीट syllabus है, पहला मेजर पेपर 2 जिसमें आपको पढ़ना है बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन एंड मैनेजमेंट के बारे में, ठीक है, और ये आपको पेज नंबर 20 में देखने को मिलेगा। नेक्स्ट है आपका यहाँ पे मेजर कोर्स एम जे थ्री और इसमें आपको पढ़ना है बिजनेस स्टैटिस्टिक्स के बारे में, जो कि पेज नंबर 22 में स्थित है, ठीक है। और सेमेस्टर 2 में आपका सेक पेपर पढ़ना है जिसका नाम है आपका ये वाला इन्वेंट्री वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट, ठीक है, जो कि पेज नंबर 23 में है, ये सेमेस्टर 2 के लिए। अब जो लोग सेमेस्टर 3 में पढ़ रहे हैं उनके लिए है ये वाला major course 4 M J paper 4, यानी कि मेजर पेपर 4। इसमें आपको पढ़ना है बिजनेस मैथमेटिक्स जो कि पेज नंबर 14 में है, सॉरी 24 में, 24 में। नेक्स्ट है आपका यहाँ पे major course 5, major paper 5 जो कि है आपका income tax law and practice, ये पेज नंबर 25 में है।
अगला है हमारा स्किल एनहेंसमेंट कोर्स यानी कि सेक पेपर सेमेस्टर थ्री का, और इसमें आपको पढ़ना है एलिमेंट्री कंप्यूटर एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, ये आपका पेज नंबर सत्ताईस में इसका syllabus है, ठीक है। आगे देखते हैं तो सेमेस्टर फोर का आ जाता है फिर हमारा। सेमेस्टर फोर में पढ़ना है आपको, एक बार देख लीजिए ओवरव्यू कि पूरा सेमेस्टर एट तक आपको क्या क्या पढ़ना है, ठीक है। सेमेस्टर फोर मेजर पेपर सिक्स और सेवन, इसमें तीन गो मेजर पेपर रहेगा, मेजर पेपर एट भी रहेगा, ठीक है। तो पहले हम लोग इसी को देखते हैं। मेजर पेपर हमारा सिक्स में पढ़ना है बिजनेस एंड कॉरपोरेट लॉ के बारे में, ठीक है, यानी कि व्यापार और आपका कॉरपोरेट का नियम कानून। नेक्स्ट है आप, ये पेज नंबर अट्ठाईस में है। Then है आपका मेजर पेपर सेवन, जिसमें आपको कॉरपोरेट अकाउंटिंग के बारे में पढ़ना है, ठीक है, ये पेज नंबर थर्टी में है। आगे देखते हैं तो major paper eight, major paper eight में आपको पढ़ना है ये वाला एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट, जो कि पेज नंबर थर्टी टू में है। नेक्स्ट है आपका यहाँ पे सेमेस्टर फाइव, जब आप पाँचवें सेमेस्टर में पहुँच जाइएगा तब आपका फिर से तीन गो मेजर पेपर पढ़ना है, ठीक है। सेक पेपर सेमेस्टर थ्री तक था, ठीक है। यहाँ पे आपका मेजर पेपर नाइन पढ़ना है, जो कि कॉस्ट अकाउंटिंग है, पेज नंबर थर्टी फोर में इसका syllabus है। नेक्स्ट है आपका मेजर पेपर मेजर कोर्स टेन, ठीक है, एम जे पेपर टेन, इसमें आपको ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट के बारे में पढ़ना है, जो कि थर्टी सिक्स नंबर में अवेलेबल है इसका syllabus. अगला हमारा मेजर पेपर ग्यारह, और इसमें आपको पढ़ना है गुड्स एंड सर्विस टैक्स यानी कि जीएसटी के बारे में, इसका लॉ और प्रैक्टिस, ठीक है, पेज नंबर थर्टी एट में इसका syllabus मिलेगा। नेक्स्ट देख लेते हैं तो हमारा आता है सेमेस्टर सिक्स, ठीक है, और ये आपका तीसरा साल है सेमेस्टर सिक्स। इसमें आपको पढ़ना पड़ेगा एमजे पेपर बारह, जिसमें आपको प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग के बारे में पढ़ना है, जो कि पेज नंबर फोर्टी में है syllabus इसका। नेक्स्ट आपका यहाँ पे major course MJ paper तेरह, ठीक है, इसमें आपको quantitative techniques for business decision, और इसमें आपका पेज नंबर फोर्टी में ये syllabus है मेजर पेपर तेरह का। अब जो है जब आप चौथे साल में पहुंचिएगा, यानी कि सेमेस्टर, एक मिनट, चौथे साल में ना, ये five and six, six and seven and eight, ये तीसरे साल का ये आपका, ठीक है। वन टू, देखिए एक साल में दो सेमेस्टर, वन और टू तक आपका आ जाएगा फर्स्ट ईयर में, फोर तक आ जाएगा आपका सेकेंड ईयर में, सिक्स तक आ जाएगा आपका ये वाला थर्ड ईयर में, ठीक है। एंड ये आपका तीसरा ही साल है, तो तीसरे साल में जब आप सिक्स सेमेस्टर में पहुँचिएगा तो आपके पास चार गो मेजर पेपर हो जाएगा, ठीक है। सेमेस्टर फाइव तक तीन गो था, सेमेस्टर सिक्स में आपका चार मेजर पेपर होगा। इसमें मेजर पेपर बारह प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग है, जो कि पेज नंबर चालीस में इसका syllabus है। अगला है हमारा एमजे पेपर तेरह, इसमें आपका क्वांटिटिव टेक्निक्स फॉर बिजनेस डिसीजन, इसमें आपका पेज नंबर 42 में syllabus है। अगला देखते हैं तो फिर है आपका मेजर पेपर 14, जिसमें आपको फाइनेंशियल मैनेजमेंट एंड प्रिंसिपल्स के बारे में पढ़ना है, जिसका syllabus आपका 44 नंबर में है। अगला है हमारा यहाँ पे मेजर पेपर 15, जो आपका मैनेजमेंट सॉरी मैनेजरियल इकोनॉमिक्स है, ठीक है, और इसमें आपका 46 नंबर में इसका syllabus है, 46 नंबर में, पेज नंबर 46, ठीक है। अब आता है आपका यहाँ पे अंतिम साल, जो कि आप अंतिम साल में सेमेस्टर 7 और सेमेस्टर 8 में रहिएगा, ठीक है। इसमें आपका देखिए तो चार गो मेजर पेपर है, ठीक है, मेजर पेपर आपके चार हैं। इसमें देखिए पहला है फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन एंड मार्केटिंग, जो कि पेज नंबर 48 में मेजर पेपर 16, ठीक है। फिर आपका मेजर पेपर 17, इसमें आपको एडवांस स्टैटिकल एनालिसिस के बारे में पढ़ना है, जो कि पेज नंबर 50 में इसका syllabus है। Then आपको यहाँ पे मेजर पेपर 18, ठीक है, मैनेजेरियल अकाउंटिंग के बारे में पढ़ना है, जो इसका syllabus पेज नंबर 51 में है। नेक्स्ट है आपका यहाँ पे मेजर पेपर 19, जिसमें आपको इंटरनेशनल ऑर्गेनाइज, इंटरनेशनल जिसने भी बिजनेस है एंड ट्रेड्स, ठीक है, इसके बारे में पढ़ना है, जिसमें आपका गेट वगैरह आ जाएगा, डब्ल्यू टी ओ आ जाएगा। तो ये पेज नंबर 53 में इसका syllabus है, मेजर पेपर 19, ठीक है। आगे देखते हैं तो अंतिम मेजर पेपर जो रहेगा आपका ये 20वां, यानी कि आपको टोटल 20 गो मेजर पेपर पढ़ना है, ठीक है। टोटल मेजर पेपर कितने हैं, 20, और 20वां है आपका बिजनेस एनवायरनमेंट, ठीक है, यानी कि व्यापारिक पर्यावरण, ठीक है। आगे देख लेते हैं तो आपके अब सेमेस्टर जो 8 रहिएगा उसमें आपका 3 गो एडवांस मेजर पेपर रहेगा, यानी कि ए एम जे एडवांस, इसमें आपको थोड़ा सा जानना पड़ेगा। इसमें आपका ए एम जे पेपर 1 यानी कि एडवांस मेजर पेपर 1, इसमें आपको syllabus किसके बारे में पढ़ना है, तो फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी एंड एनालिटिक्स के बारे में। दूसरा है आपका एम ए एम जे, इसमें आपको पढ़ना है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस फॉर बिजनेस के बारे में, यानी कि ए आई का यूज बिजनेस में कैसे करेंगे। Then है आपका यहाँ पे बिजनेस डाटा एनालिटिक्स, जो कि पेज नंबर 59 में है, ठीक है। ये हो गया कंप्लीट syllabus. यहीं पे आपका कुछ और syllabus है, जैसे कि माइनर पेपर। तो माइनर पेपर सेमेस्टर 1 में आपको पढ़ना है माइनर कोर्स एम एन वन, और इसमें आपको पढ़ना है इंट्रोडक्टरी कॉमर्स के बारे में, ठीक है। इसका syllabus आपको सब पेज नंबर 61 में दिखेगा। नेक्स्ट है आपका यहाँ पे पेज नंबर सॉरी सेमेस्टर जब आप 3 में पहुँचते हैं तो आपको माइनर 1 भी मिलता है, ठीक है। और इसमें आपको पढ़ना है माइक्रो कोर्स एम एन वन भी, और इसमें आपको पढ़ना है फाइनेंशियल लिटरेसी, जो कि पेज नंबर 63 में इसका syllabus है। आगे देखते हैं तो फिर आता है यहाँ पे माइनर कोर्स वन सी, और ये आपका सेमेस्टर 5 में रहेगा, ठीक है। और इसमें आपको पढ़ना है स्टॉक मार्केट के बारे में, और स्टॉक मार्केट के जितने भी ऑपरेशंस होते हैं, जिसका syllabus पेज नंबर 65 में है।
आगे देखते हैं तो फिर आता है हमारे यहाँ पे माइनर कोर्स वन डी, जो कि सेमेस्टर आपको पढ़ना है सेवन में, ठीक है। और इसमें है डिजिटल मार्केटिंग के बारे में जानना पड़ेगा, जिसका syllabus सिक्सटी सिक्स में है, ठीक है। तो ये आपका बहत्तर पेज का PDF है और पेज नंबर सिक्सटी सिक्स आपका syllabus है लास्ट, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे बोला गया है कि student are instructed to refer syllabus of allied opted subject from R U website, ठीक है। तो आर यू का वेबसाइट से ही मैं आपको निकाल के दे रहा हूँ। अब देख लेते हैं यहाँ पे कि आपको कैसे खोजना है, तो चलिए देखते हैं। और जब आपका एग्ज़ाम होगा उससे पहले मैं आपके इम्पोर्टेंट क्वेश्चन करवा दूंगा, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे हम लोग syllabus को देखेंगे। देखिए अब आपको कौन-कौन सा सब्जेक्ट किस सेमेस्टर में पढ़ना है इसको जानेंगे, ठीक है। तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, तो मैं सोच रहा हूँ कि बाद में एक वीडियो बना दूंगा, ठीक है। इसको मैं अभी बस दिखा देता हूँ syllabus आपका। तो यहाँ पे शुरू हो जाता है कहाँ से देखिएगा, ठीक है, syllabus वो देख लेते हैं, ठीक है। Semester, semester wise course code and additional credit point, तो इसको आपको नहीं समझना है कोर्स पॉइंट। जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं वो मैं आपको दिखाने का कोशिश करता हूँ जल्दी। तो यहाँ पे देखिए ये जो आपका syllabus है किसमें कितना मार्क्स का है वो आपको यहाँ पे दिया गया है एक शॉर्ट टर्म में। तो जितने भी मेजर पेपर हैं आपके, ठीक है, बीस गो मेजर पेपर है, वो सभी मेजर पेपर आपका पचहत्तर मार्क्स का है और एक्सटर्नल एग्जाम पच्चीस मार्क्स का है, इंटरनल एग्जाम यानी कि फुल मार्क्स जो है आपका यहाँ पे एक सौ मार्क्स का रहेगा। और सभी मेजर पेपर के साथ ही जितने भी ए एम जे हैं यानी कि एडवांस मेजर पेपर, ये आपके भी एक सौ मार्क्स के हैं, same to same major papers के बराबर, ठीक है। अब आगे देख लेते हैं तो नेक्स्ट syllabus आपका कहाँ से शुरू होगा, ठीक है। और ये आपका सेक का जो पेपर है केवल तीन को सेमेस्टर में रहेगा, सेमेस्टर वन में, टू में और थ्री में, ठीक है। ये सेक पेपर, सेक पेपर के बारे में हम लोगों ने जान लिया। अब देख लेते हैं यहाँ पे तो नेक्स्ट आपका माइनर पेपर किस में किस में रहेगा। तो माइनर पेपर आपका रहेगा सेमेस्टर वन में, सेमेस्टर थ्री में, सेमेस्टर फाइव में और सेमेस्टर सेवन में। इसको भी हमने देख लिया है, ठीक है। इसका भी syllabus बता दिए हैं कि कितना पेज नंबर में है कंटेंट में। अब यहाँ से शुरू होता है हमारा इंस्ट्रक्शन टू क्वेश्चन सेटर। आपके एग्जाम में क्वेश्चन किस टाइप का आएगा, ठीक है। देखिए जब भी आपका एग्ज़ाम कितना मार्क्स का हो, अगर आपका एग्ज़ाम होता है यहाँ पे इंटरनल टेन मार्क्स का, ठीक है, तो किस टाइप से होगा। जब आपका एग्ज़ाम इंटरनल टेन मार्क्स का होता है इंटरनल एग्ज़ाम, तब आपके वहाँ पे आते हैं एक मार्क्स वाले पाँच क्वेश्चन और पाँच मार्क्स वाले दो क्वेश्चन, ठीक है। ये इंटरनल एग्जाम की मैं बात कर रहा हूँ टेन मार्क्स का। यहाँ पे देखिए फुल मार्क्स टेन लिखा हुआ है, ठीक है। इंटरनल होता है टेन मार्क्स का, जिसमें पचास मार्क्स का सब्जेक्ट होता है उसमें आपका टेन मार्क्स का इंटरनल होता है और फोर्टी मार्क्स का एक्सटर्नल होता है, ठीक है।
अब देख लेते हैं यहाँ पे हमारा, अगर आपका एग्ज़ाम ट्वेंटी मार्क्स का होता है, सपोज दैट किसी सब्जेक्ट में आपका फुल मार्क्स ट्वेंटी है तो कैसे होगा, उसमें आपके पाँच क्वेश्चन आएंगे ऑब्जेक्टिव, ठीक है, वन मार्क्स वाले, और पाँच मार्क्स वाले एक आएगा। ये आपका ग्रुप ए में हो जाएगा और ग्रुप बी में दस मार्क्स वाले दो क्वेश्चन। हालांकि ट्वेंटी मार्क्स फुल मार्क्स का एक भी सब्जेक्ट आपके पास नहीं है। फिफ्टी मार्क्स जिस सब्जेक्ट में आपका एग्जाम में आएगा, सपोज दैट सेक पेपर आपका फिफ्टी मार्क्स का कोई सब्जेक्ट है क्या, देखना पड़ेगा। अगर कोई सब्जेक्ट आपका फिफ्टी मार्क्स का रहेगा एग्जाम में, ठीक है, तब उसमें आपके वन मार्क्स वाले पाँच क्वेश्चन आएंगे और पंद्रह मार्क्स वाले आपके तीन क्वेश्चन आएंगे, यानी कि पैंतालीस नंबर आएगा पंद्रह मार्क्स से और पाँच मार्क्स से आएगा आपका वन मार्क्स वाले, ठीक है। अगर पचास मार्क्स का एग्ज़ाम होता है तो ठीक है, साठ मार्क्स का नहीं होगा। पचहत्तर मार्क्स का आपका एग्ज़ाम होता है, पचहत्तर मार्क्स का जो एग्ज़ाम होगा, जितना भी मेजर पेपर या किसी में भी अगर पचहत्तर मार्क्स का रहता है तो उसमें वन मार्क्स वाले आपके पाँच क्वेश्चन आएंगे, ठीक है, वन मार्क्स वाले पाँच क्वेश्चन, पाँच मार्क्स वाले दो क्वेश्चन, ठीक है, यानी कि ये ग्रुप ए हो जाएगा जो कि पंद्रह मार्क्स का रहेगा, इसमें एक नंबर या पाँच गो, पाँच नंबर या दो गो, ठीक है, ये ग्रुप ए होगा। और ग्रुप बी जो रहेगा वो आपका साठ मार्क्स का रहेगा, जिसमें पंद्रह मार्क्स वाले टोटल चार क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। कुल मिला के ग्रुप बी आपका साठ मार्क्स का एंड ग्रुप ए आपका पंद्रह मार्क्स का रहेगा, पचहत्तर मार्क्स का जितना भी मेजर पेपर का एग्जाम है, ठीक है। ये क्वेश्चन सेटर है। अब एक सौ मार्क्स का किसी किसी एग्जाम में होगा आपका एक सौ मार्क्स का, उसमें किस टाइप से क्वेश्चन आएगा, तो जितना भी एक सौ मार्क्स वाला सब्जेक्ट रहेगा, ठीक है, आ, जितना भी एक सौ मार्क्स का सब्जेक्ट, उसमें पेपर दो भागों में बटा रहेगा, group A and group B. Group A जो रहेगा ये आपका ट्वेंटी मार्क्स का, सॉरी ट्वेंटी मार्क्स का रहेगा, ठीक है। कितना मार्क्स का, ग्रुप ए ट्वेंटी मार्क्स का, जिसमें आपके एक मार्क्स वाले एक नंबर या दस गो रहेगा और दस नंबर या सॉरी पाँच नंबर या दो गो रहेगा। एक नंबर वाले दस क्वेश्चन, पाँच नंबर वाले फाइव मार्क्स वाले टू क्वेश्चन, यानी कि ग्रुप ए आपका ट्वेंटी मार्क्स का हो जाएगा एंड ग्रुप बी जो रहेगा वो आपका अस्सी मार्क्स का रहेगा, जिसमें बीस मार्क्स वाले चार क्वेश्चन आएंगे, ठीक है, मतलब छः क्वेश्चन रहेंगे, चार का आंसर करना होगा। ये हो गया एग्जाम का सेटर। अब यहाँ से शुरू होता है, ठीक है, ये हमारा देखिए यहाँ से आप देखिएगा तो ये आपका पेज नंबर सत्रह है, यहाँ से सिलेबस शुरू होता है, ठीक है। यहाँ पे देखना है आपको पढ़ना क्या है वो मैं बता देता हूँ। जैसे ये सेमेस्टर वन है, ठीक है, तो सेमेस्टर वन में आता है आपका फाइनेंशियल अकाउंटिंग, ठीक है। फाइनेंशियल अकाउंटिंग यहाँ पे देखना है सबसे पहले ये आपका लिखा है मार्क्स, मार्क्स ट्वेंटी फाइव, ये आपका इंटरनल हो गया। यहाँ पे प्लस जो लिखा है, प्लस का आइकन देखिए सेवेंटी फाइव, ये आपका एक्सटर्नल हो गया, ठीक है। फुल मार्क्स एक सौ हो गया, ठीक है। और यहाँ पे पास करने के लिए आपको लाना होगा फोर्टी मार्क्स। अब बोलिएगा फोर्टी किस में लाएंगे, तो देखिए ये जो यहाँ पे दो गो है, पच्चीस मार्क्स इंटरनल, पचहत्तर मार्क्स एक्सटर्नल, इन दोनों को जोड़ के लाना पड़ेगा आपको चालीस। जैसे इंटरनल जो होता है पच्चीस मार्क्स का, ठीक है, ये जो पच्चीस मार्क्स का इंटरनल होगा इसमें आप अगर दस नंबर लेते आएंगे तो पास, और ये जो पचहत्तर मार्क्स का इंटरनल होगा, एक्सटर्नल होगा एग्जाम, इसमें आपको तीस नंबर लाएंगे तो आप पास, ठीक है। मतलब पचहत्तर में तीस नंबर पास है, पच्चीस में दस नंबर पास है, ठीक है। तो कुल मिला के तीस और दस चालीस मार्क्स ये आपका पासिंग है। यहाँ पे देखिए लिखा है एंड और एक्सटर्नल, ठीक है, internal exam plus external exam is equal to forty, ठीक है। तो ये आपका रेशियो करके चालीस नंबर लाना है, ठीक है। आप इससे ज़्यादा लाइएगा, इससे कम लाने का सोचिएगा नहीं। अब बोलना है पढ़ना क्या है इसमें, तो देखिए ये जो कोर्स है, ये कोर्स कंटेंट यहाँ पे लिखा है, ठीक है, ये आपको पढ़ना है। यूनिट वन, ठीक है, unit two, unit three, unit four, ये वाला unit five, unit six, unit six तक आपके यहाँ पे दिया गया है सेमेस्टर वन में मेजर पेपर में, ठीक है। तो ये आपको पढ़ना है। आगे देख लेते हैं, तो यहाँ पे आपका नोट्स दिया गया है, ये नोट्स को भी आपको ध्यान में रखना है। और यहाँ पे आपको दिया रहेगा प्रैक्टिस एक्सरसाइज, ठीक है। तो ये आपकी जो प्रैक्टिस एक्सरसाइज है आप इसे सॉल्व करेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। अब बोलिएगा हम कहाँ से पढ़ेंगे, अगर हम बुक पढ़ना चाहें तो देखिए ये जो रेफर्स किया गया है ये अनुशंसित बुक है, यानी कि आप इसे पढ़ सकते हैं, ठीक है। ये सारे बुक्स आपको गाइड किए गए हैं कि आप इनमें से किसी भी बुक से पढ़ सकते हैं, लेकिन आप लोग में से मैक्सिमम लोग कोचिंग करते हैं या फिर कॉमर्स वाले बच्चे सब कोई गेस पेपर लेके पढ़ता है ना। चलिए फिर आपका यहाँ पे आता है सेमेस्टर वन में ही ये सेक पेपर का सिलेबस। तो सेमेस्टर कहाँ से देखिएगा, यहाँ से, कहाँ सेमेस्टर कहाँ लिखा है जी बताइए। लिखिए यहाँ पे आपका ये वाला, ये पेपर टू हो गया, ठीक है, सेमेस्टर वन का पेपर टू, और ये आपका सेक पेपर वन जो कि सेमेस्टर वन के लिए है, ठीक है, ऑफिस मैनेजमेंट का सिलेबस, ठीक। और यहाँ पे देखिए आपको क्या क्या पढ़ना है, तो ये आपका कोर्स कंटेंट वन हो गया, यूनिट वन, ठीक है, ऑफिस एंड मैनेजमेंट। नेक्स्ट है आपका यूनिट टू, ठीक है, unit three, unit four and unit five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, ग्यारह को यूनिट पढ़ना है सेमेस्टर वन में सेक पेपर में आपको, ठीक है, ऑफिस मैनेजमेंट में। तो ये आपका सेमेस्टर वन का हो गया। आगे देखते हैं सेमेस्टर टू में, तो वीडियो लंबा हो जाएगा, चलिए लंबा होगा तो होगा, लेकिन एक ही वीडियो में मैं कंप्लीट कर दूंगा, ठीक है। सेमेस्टर टू में बात कर लेते हैं, तो सेमेस्टर टू में आपका ये वाला सिलेबस यहाँ से शुरू होता है, ठीक है। एज वेल वेल जैसा ही सेमेस्टर वन में मैंने बताया कि यहाँ पे पच्चीस मार्क्स और पचहत्तर मार्क्स, कुल मिला के एक सौ मार्क्स, ठीक है, और पास करने के लिए चालीस मार्क्स। अब अगेन मैं दोबारा यहाँ पे मार्क्स के बारे में और डिस्कस नहीं करूँगा, ठीक है। सब एग्जाम जितना भी मेजर पेपर है आपका और एडवांस मेजर पेपर सब में यही रहेगा, ठीक है। सेक पेपर में फुल मार्क्स कितना है इसको भी एक बार ध्यान में देख लीजिए। ये जो सेक पेपर है आपका सेम मेजर पेपर के ही जैसा है, ठीक है।
हाँ, सेक पेपर में एक चीज़ होता है कि आपका पेपर कभी-कभी ओ एम आर में आता है और कभी-कभी सब्जेक्टिव फॉर्म में आता है, ठीक है। बाकी मेजर पेपर जितना भी है आपका एम जे पेपर, ठीक है, और advance M J paper, A M J paper, ये सभी आपका सब्जेक्टिव फॉर्म में आएगा, यानी कि रिटर्न के ही रूप में लिखना होगा, ठीक है। बाकी सेक पेपर आपका सेमेस्टर जो वन में आएगा ये आपका सब्जेक्टिव फॉर्म में आएगा, ठीक है। और यही बात कर लेते हैं जिसमें ऑब्जेक्टिव आएगा उसको मैं बता दूंगा, ठीक है। सेमेस्टर टू का syllabus एम जे पेपर का ये है आपका बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन का, ठीक है, पेज नंबर आपका ट्वेंटी में, ठीक। नेक्स्ट देख लेते हैं, तो यहाँ पे आता है हमारा ये आपके टोटल कितने यूनिट्स पढ़ने हैं, तो ये बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन एंड मैनेजमेंट में जो कि सेमेस्टर टू मेजर पेपर टू है, ठीक है, मेजर पेपर टू, इसमें आपको टोटल कितने यूनिट्स पढ़ने हैं, यहाँ पे कोर्स कंटेंट में देखिए ये यूनिट वन है, फिर है यूनिट टू, ठीक है, ये सभी आपको पढ़ने हैं। देन आपका है यूनिट थ्री, और फिर आता है यहाँ पे यूनिट फोर फाइव सिक्स तक यहाँ पे आता है, ठीक है। अच्छा, आप लोग पढ़िएगा क्या यहाँ पे, जैसे यहाँ पे ये पॉइंट नंबर वन दे दिया गया है, ठीक है, कम्युनिकेशन पर्पज, तो ये आपको ये पढ़ना है कम्युनिकेशन पर्पज क्या होता है, ठीक है। फिर पढ़ना है प्रोसेस, कम्युनिकेशन पर्पज का प्रोसेस क्या है, ठीक है। इसी तरह से जितना भी आपका डिफाइन किया गया है पॉइंट वाइज, ये सभी आपको पढ़ने हैं। अगर आप इतना पढ़ लीजिएगा ना तो सच बता रहा हूँ कोई बुक का पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। अब बोलिएगा पढ़ेंगे कहाँ से, अरे यार साक्षात गूगल है आपके पास। एक एक पॉइंट को सबसे पहले syllabus को नोट कीजिए अपना कॉपी में, एक एक वर्ड, और उन सभी वर्ड को एक एक करके गूगल में अगर आप सर्च कर करके पढ़िएगा तो डेफिनेटली किसी बुक या किसी गाइड पेपर की या किसी टीचर की आवश्यकता नहीं होगी, ठीक है। आगे देखते हैं तो फिर आता है मेजर पेपर थ्री जो कि सेमेस्टर टू में ही है आपका, ठीक है। और इसमें भी आपको पढ़ना है बिजनेस स्टैटिस्टिक्स, इसका syllabus देख लीजिए कितने यूनिट्स पढ़ने हैं, तो टोटल यूनिट्स आपको इसमें पाँच गो यूनिट्स पढ़ना है, ठीक है, पाँच यूनिट्स पढ़ने हैं, जिसमें अंतिम में आपका प्रोबेबिलिटी, बाकी रेफर्स बुक्स दिए गए हैं। अगला आता है यहाँ पे सेमेस्टर टू का आपका सेक पेपर, और इसमें आपको क्या पढ़ना है सेमेस्टर टू सेक पेपर में, तो देखिए सेक पेपर में आपको पढ़ना है inventory, working capital and management, हमने बता दिया है, ठीक है। और इसमें जो आएगा ये क्वेश्चन कैसा आएगा, तो कोर्स ऑब्जेक्टिव यहाँ से दिया गया है, आ, ये भी पेपर आपका सब्जेक्टिव फॉर्म में आएगा, ठीक है, सब्जेक्टिव फॉर्म में आएगा। अगर ऑब्जेक्टिव रहेगा तो पहले ही आपको यहाँ पे बता दिया जाएगा, जैसे मैं अभी दिखाऊंगा सेमेस्टर थ्री वाले में एक, ठीक है। तो यहाँ पे जो कोर्स कंटेंट में आपको पढ़ने हैं, टोटल कितने यूनिट्स पढ़ने हैं, यूनिट्स का हिंदी होता है इकाई, टोटल आपके यहाँ पे सिक्स यूनिट पढ़ने हैं, छः गो इकाई, ठीक है।
आगे देखते हैं तो नेक्स्ट है हमारा यहाँ पे सेमेस्टर थर्ड का। सेमेस्टर थ्री में पहला सब्जेक्ट है आपका मेजर पेपर फोर, ठीक है, जो कि बिजनेस मैथमेटिक्स का है। तो यहाँ पे इसका syllabus है और इसमें टोटल आपके यूनिट जो पढ़ने हैं, कोर्स ऑफ कंटेंट यहाँ से शुरू होता है मैट्रिक्स एंड डिटर्मिनेंट्स से, और टोटल आपके यूनिट यहाँ पे पढ़ने हैं सिक्स यूनिट, ठीक है, जो कि लाइनर प्रोग्रामिंग एंड प्रॉब्लम्स से अंतिम है और ये रेफर्स बुक है, ठीक है। Then आपका सेमेस्टर थ्री में जो दूसरा है मेजर पेपर फाइव, ये है आपका income tax law and practice के बारे में, ठीक है। और इस एक मिनट यार, चलिए इसमें जो आपको पढ़ने हैं वो पढ़ने हैं टोटल कितने यूनिट्स। तो पहला है बेसिक कॉन्सेप्ट, दूसरा यहाँ पे टोटल जो यूनिट्स पढ़ने हैं वो है आपके पाँच को, ठीक है, पाँच यूनिट्स तो यहाँ पे आपको पढ़ने हैं। अब आएगा यहाँ पे आपका सेक पेपर। तो सेक पेपर जो सेमेस्टर थ्री है, जैसे यहाँ पे देखिए ये आपका सेक पेपर है, और मैंने बोला कि अगर आपका किसी पेपर अगर ऑब्जेक्टिव में होगा तो वहाँ पे पहले लिखा जाएगा। जैसे देखिए यहाँ पे लिखा गया है ये वाला a common syllabus for four year under graduate, ये सभी के लिए सिम जो सेक पेपर होता है, ठीक है, वो जनरली सभी के लिए होता है। तो यहाँ पे अगर कॉमन रहेगा तो यहाँ पे लिख दिएगा कि common syllabus for four year under graduate, चाहे आप बीए हो, बीकॉम हो, b.sc हो, ठीक है, यहाँ पे कॉमन है ये सभी के लिए ये सब्जेक्ट। और ये पेपर आपका ऑब्जेक्टिव में होगा ओ एम आर पेपर में, तो यहाँ पे लिख दिया गया है देखिए ओ एम आर सीट, ठीक है, there will be objective type test consist of seventy five question of one marks each, ठीक है। तो यहाँ पे पचहत्तर क्वेश्चन आएंगे ये पेपर में आपका, जो पचहत्तर मार्क्स का एक्सटर्नल एग्जाम होगा, इस यहाँ पे पचहत्तर के पचहत्तर क्वेश्चन एक्सटर्नल में आएंगे, ठीक है। तो ये चीज़ बोला गया है, समझे। तो जो पेपर आपका ऑब्जेक्टिव रहेगा वो आपको पहले ही बता दिया जाएगा syllabus में, ठीक है। देखिए syllabus हम लोग क्यों पढ़ते हैं, syllabus ही होता है रास्ता जो मंजिल तक पहुंचाता है। पढ़ना क्या है कैसे जानेंगे, syllabus पढ़ के, ठीक है। तो syllabus क्या है, रास्ता है। ऐसा नहीं कि डायरेक्ट शादी कर लीजिए किसी से, पहले जानिएगा ना कि भाई कौन है, syllabus उसका देखिएगा, बायोडाटा देखिएगा, क्या हिस्ट्री है, ठीक है ना, डायरेक्ट कूद जाइएगा एग्जाम पे। तो ये चीज़ आपको जानना है syllabus, ठीक है। syllabus आपको बताता है कि किसके अंदर क्या है और क्या नहीं है। जैसे हम लोग बायोडाटा या रिज्यूम देख के बोलते हैं ना, सीवी देख के कि यार अच्छा है भाई, बहुत अच्छा है, ठीक है, क्वालिफिकेशन देखिए इसका, वर्क एक्सपीरियंस देखिए, तो ये आपका syllabus है, ठीक है। आपको यहीं से पता चलेगा कि उसके बारे में क्या है। तो नेक्स्ट आता है यहाँ पे आपका सेमेस्टर फोर, जो कि बिजनेस एंड कॉरपोरेट लॉ है, ठीक है। और इसमें आपका मेजर पेपर सिक्स आता है, ठीक है। यूनिट इसमें बहुत छोटा है आपका, तो कितना है देखते हैं। तो टोटल इसमें आपका छः गो यूनिट पढ़ना है, छोटा नहीं है यार, मीडियम है, ठीक है। इसको दो भाग में बांटा गया है, पहला है आपकी एक बिजनेस लॉ, ठीक है, एंड सेकेंड है हमारा यहाँ पे कॉरपोरेट लॉ, ठीक है। दो भाग में इसको बांटा गया है, किसको, तो ये मेजर पेपर सिक्स को, जो कि सेमेस्टर फोर में पढ़ना है। आगे देख लेते हैं नेक्स्ट। तो अगला है हमारा यहाँ पे major paper seven, M J paper seven, जो कॉरपोरेट अकाउंटिंग है, ठीक है।
इसमें देखिए तो इसका जो syllabus है ये कोर्स कंटेंट वन से शुरू होता है और यहाँ पे आपका टोटल कंप्लीट होता है, ये टोटल सिक्स यूनिट है, ठीक है। कॉर्पोरेट फाइनेंशियल रिपोर्टिंग यहाँ पे कंप्लीट होता है, ठीक है। आगे देख लेते हैं नेक्स्ट। तो यहाँ पे अगला है हमारा यहाँ पे एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट, यानी कि उद्यमिता का विकास ना, ये आपका मेजर पेपर एट है, ठीक है, मेजर पेपर एट, और ये आपको इसी सेमेस्टर फोर में ही पढ़ना है, ठीक है। ये आपका जो syllabus शुरू होता है यहाँ पे इंट्रोडक्शन से, कोर्स कंटेंट इंट्रोडक्शन से आपका syllabus शुरू होता है और चलता है यहाँ पे यूनिट फाइव तक, ठीक है। मोबिलाइजिंग एंड रिसोर्सेस ये आपका अंतिम है यूनिट, ठीक है। आगे देख लेते हैं नेक्स्ट। तो अगला यहाँ पे शुरू होता है सेमेस्टर फाइव। सेमेस्टर फाइव में आपका पहला सब्जेक्ट है मेजर पेपर नाइन, और इसमें आपको कॉस्ट अकाउंटिंग के बारे में पढ़ना है, ठीक है। यहाँ पे देखिए पहला है आपका unit one concept and nature of cost accounting, और अंतिम यूनिट जो इसमें आता है आपको ये वाला यूनिट फाइव, ठीक है, active based costing ABC short में बोलते हैं, ठीक है, एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग। आगे देख लेते हैं नेक्स्ट। तो यहाँ पे सेमेस्टर फाइव में अगला हमारा क्वेश्चन, अगला हमारा जो syllabus है यानी कि पेपर, वह है मेजर पेपर टेन, ठीक है। और ये आपका ह्यूमन रिसोर्स पेपर है, यानी कि एच आर एम शॉर्ट में बोलते हैं, ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट, ठीक है। इसमें जो पहला है आपका यहाँ पे इंट्रोडक्शन है ह्यूमन रिसोर्स के बारे में। ये जब मैं अपना पीजी कर रहा था पोस्ट ग्रेजुएशन एमए, ठीक है, उस टाइम में हमको लोग को भी पढ़ना था पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में। और अंतिम यूनिट है आपका ये वाला employ maintenance engagement and emerging जितना भी है इन सबको आपको पढ़ना है, ठीक है। आगे देख लेते हैं नेक्स्ट। तो अगला है हमारा यहाँ पे सेमेस्टर फाइव में ही मेजर पेपर इलेवन, ठीक है। और इसमें आपको पढ़ना है गुड जीएसटी के बारे में, लॉ और प्रैक्टिस दोनों, ठीक है। और इसमें जो हमारा पहला आता है ये आता है इंट्रोडक्शन, ठीक है। और अंतिम यूनिट क्या है, तो अंतिम यूनिट है आपका पाँच गो यूनिट पढ़ना है, अदर प्रोड्यूसर अंडर जीएसटी, ठीक है। तो जितने भी प्रोड्यूसर हैं ये आपको देखना है, सॉरी प्रोसीजर है ना। नेक्स्ट देख लेते हैं। तो अगला हमारा है यहाँ पे वीडियो अब जितना भी होगा उसको कंप्लीट कर देते हैं। सेमेस्टर सिक्स, ठीक है। सेमेस्टर सिक्स में पहला पेपर है आपका यहाँ पे मेजर पेपर ट्वेल्व, जो कि प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग है, ठीक है। First subject major paper twelve semester six का, ठीक है। इसमें पहला यूनिट है आपका introduction to marketing and marketing environment. Next आगे देख लेते हैं। तो टोटल यहाँ पे यूनिट पाँच को पढ़ना है, ये है आपका अंतिम यूनिट, ठीक है, प्रमोशन वाला। आगे देख लेते हैं नेक्स्ट। तो यहाँ पे सेमेस्टर सिक्स का अगला पेपर है मेजर पेपर तेरह, ठीक है। और ये रहा इसका syllabus.
इसमें टोटल कोर्स कंटेंट में देखिए तो आपके छः गो यूनिट पढ़ने हैं। जनरली आपका सब्जेक्ट में छः यूनिट या फिर पाँच यूनिट रहता है। सेमेस्टर सिक्स का अगला सब्जेक्ट है आपका फाइनेंशियल मैनेजमेंट एंड प्रिंसिपल्स, ठीक है, जो इसमें आपके टोटल यहाँ पे छः गो यूनिट्स पढ़ने हैं, ठीक है। और फिर आता है आपका सेमेस्टर सिक्स का एम जे पेपर फिफ्टीन और इसमें आपको मैनेजरियल इकोनॉमिक्स को पढ़ना है, ठीक है। इस इकोनॉमिक्स का यहाँ पे है भाग, तो इंट्रोडक्शन से शुरू करके आपके टोटल छः गो यूनिट पढ़ना है इकोनॉमिक डेवलपमेंट तक, ठीक है। अब आता है यहाँ पे आपका सेमेस्टर सेवन जो कि लास्ट ईयर है और फोर्थ ईयर में पहला है पेपर रहेगा आपका मेजर पेपर सोलह। इसमें आपको पढ़ना है financial instruction sorry financial institution and marketing के बारे में, ठीक है। तो इसमें आपके टोटल जो यूनिट है इसमें पहला है इंट्रोडक्शन और टोटल यूनिट यहाँ पे फाइव है, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी लास्ट है पांचवा, ठीक है। आगे देखते हैं तो यहाँ पे सेमेस्टर सात में अगला पेपर है मेजर पेपर कोर्स सत्रह। इसमें आपको पढ़ना है एडवांस स्टैटिकल एनालिसिस के बारे में, ठीक है। और इसमें देखिए तो पहला है आपका और टोटल कितने यूनिट्स हैं, टोटल यहाँ पे पाँच यूनिट्स हैं, ठीक है। एनालिसिस ऑफ वेरिएंस से इसका लास्ट यूनिट है यूनिट फाइव। आगे देखते हैं तो नेक्स्ट आपका यहाँ पे मैनेजरियल अकाउंटिंग, ठीक है, मैनेजरियल अकाउंटिंग। और इसमें जो हमारा पहला है इंट्रोडक्शन है। एक मिनट यार पानी पी लेता हूँ। तो फिर आपका यहाँ पे एडवांस मेजर पेपर सत्रह, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे इसी तरह से आप आ जाइएगा मेजर पेपर अट्ठारह, देन ट्वेंटी तक यहाँ पे आपको मेजर पेपर मिलेंगे, ठीक है। ये है आपका मेजर पेपर उन्नीस और फिर आता है मेजर पेपर बीस जो कि सेमेस्टर एट में है। ये आपका लास्ट सेमेस्टर रहेगा और इसमें पढ़ना है बिजनेस एनवायरनमेंट के बारे में, ठीक है। आगे देख लेते हैं तो यहाँ पे टोटल आपके छः गो यूनिट है, इसको जैसे ही कंप्लीट कीजिएगा अगला आपका पेपर आता है ए एम जे पेपर वन और इसमें आपको पढ़ना है यहाँ पे financial technology and financial technology and analytics के बारे में, ठीक है। इसमें जो पहला है आपका इंट्रोडक्शन है और टोटल इसमें आपको पढ़ने हैं पाँच गो यूनिट और अंतिम है एनालिटिक्स, ठीक है। नेक्स्ट आगे देख लेते हैं तो अगला हमारा यहाँ पे major paper advance major paper two, इसमें आपको पढ़ना है आ, क्या है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी कि एआई के बारे में फॉर बिजनेस, ठीक है, व्यापार के लिए एआई का उपयोग, ठीक है, कृत्रिम बुद्धिमत्ता हिंदी में बोलते हैं। इसमें इंट्रोडक्शन, एआई लेड और ये सभी आपके पढ़ने हैं और अंतिम है आपका यहाँ पे यूनिट फाइव, ठीक है, एक्सपोन एक्सपोनेंशियल टेक्नोलॉजीज़ के बारे में। मैं फर्स्ट टाइम कुछ वर्ड्स हैं जिसको पढ़ रहा हूँ, अब यहाँ पे आपका मेजर पेपर और एडवांस मेजर पेपर कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। और ये आपका अंतिम एडवांस मेजर पेपर है और ये है आपका बिजनेस डेटा एनालिटिक्स, ठीक है। तो देख लीजिए इसका जो syllabus है टोटल आपका पाँच गो यूनिट में है, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं, तो यहाँ से शुरू होता है आपका माइनर पेपर। माइनर पेपर का भी syllabus इसी PDF में है और इसमें आपका पहला है इंट्रोडक्शन, इंट्रोडक्टरी कॉमर्स के बारे में, यानी कि कॉमर्स का परिचय, ठीक है। माइनर पेपर वन ए का syllabus है, इसका भी सेम टू सेम वैसा ही जैसा कि मेजर पेपर में था और एडवांस मेजर पेपर में 25 मार्क्स और 75 मार्क्स, और इसमें आपको लाना है 40 मार्क्स, ठीक है, क्वालिफाइंग के लिए। इसमें course content basic of business से शुरू होता है और टोटल कितने यूनिट्स तक जाते हैं, तो ये आपका तीसरा यूनिट लास्ट है, ठीक है, बिजनेस एनवायरनमेंट ये वाला, ठीक है। आगे देख लेते हैं, तो नेक्स्ट यहाँ पे सेमेस्टर टू में आपका माइनर पेपर नहीं है, सेमेस्टर थ्री में माइनर पेपर है और इसमें आपको पढ़ना है माइनर पेपर वन बी के बारे में, सेमेस्टर थ्री के लिए है, ठीक है। और यहाँ पे लिखा है माइनर वन बी, इसमें आपको पढ़ना है फाइनेंशियल लिटरेसी के बारे में, ठीक है। और ये रहा आपका syllabus एज वेल एज वैसा ही जैसा कि आपका माइनर पेपर वन था, यानी कि मेजर पेपर था, ठीक है, सब कुछ का syllabus वैसा ही है, ठीक है। क्वेश्चन का मार्क्स वैसा ही है, syllabus अलग है, तो सॉरी। आगे देख लेते हैं नेक्स्ट, तो अगला है हमारा यहाँ पे माइनर कोर्स वन सी और ये आपको पढ़ना है स्टॉक मार्केट के बारे में, स्टॉक मार्केट, ठीक है। और ये आपका सेमेस्टर थ्री के बाद सेमेस्टर फोर में नहीं रहेगा माइनर पेपर, सेमेस्टर फाइव में। ये जो माइनर पेपर है कि खेला देखिएगा तो सेमेस्टर वन में है, फिर टू को छोड़ दीजिए यानी कि थ्री में है, फिर थ्री के बाद आपका फोर को छोड़ दीजिए तो फाइव में है, यानी कि जितना भी इवेन है उन सब में है, और सेमेस्टर फाइव के बाद फिर नहीं मिलेगा, ठीक है। तो ये आपका इस टाइप से है। अब देख लेते हैं, तो यहाँ पे स्टॉक मार्केट ये वाला हो गया और इसका syllabus यहाँ पे दिया गया है, सेम टू सेम 100 मार्क्स का होगा, 25 प्लस 75 के बेसिस पे, ठीक है। अब यहाँ पे आ जाता है माइनर कोर्स वन डी, फाइव के बाद भी है आपका सेवन में, सॉरी। टोटल आपके जो माइनर पेपर की संख्या कितनी है, एगो में, सेमेस्टर थ्री में, सेमेस्टर फाइव में और सेमेस्टर सेवन में। टोटल आपके जो मेजर माइनर पेपर की संख्या है वह चार है, ठीक है। टोटल चार गो माइनर पेपर है। तो जितने भी विषम सेमेस्टर है यानी कि ओड वाला जितना भी है, ठीक है, उन सभी में है आपका। और इसमें पढ़ना है आपका minor paper one D, one A, one B, one C, one D, चार गो हो गया, ठीक है। वन डी, डी मतलब कितना, तो चौथा विषम यानी कि सेवन, ठीक है। अगर वन ए रहता तो एक, वन मतलब समझ रहे हैं ना, ए बी सी करके कोड दिया गया है। तो ये जो डी है आपका, इसमें आपको डिजिटल मार्केटिंग है और इसका syllabus देख लीजिए। तो यहाँ पे इंट्रोडक्शन से शुरू होता है और सेमेस्टर इसमें आपका सेवन में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस तक जाता है, ठीक है। ये वाला आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इन मार्केटिंग। आगे देख लेते हैं तो नेक्स्ट हमारा नहीं है और बस कंप्लीट हो गया, ठीक है। तो इतना ही तक है आपका syllabus. अब बोलिएगा बाकी जितने भी पेपर हमको क्या-क्या पढ़ने हैं, तो देखिए सबका मैं वीडियो अपलोड करते रहता हूँ, कंटिन्यू लगातार बने रहिएगा। सबका मैंने प्रत्येक सेमेस्टर में फिर आपको प्रत्येक सब्जेक्ट का इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी प्रोवाइड करवाता हूँ, ठीक है। और जब तक संभव होगा मैं प्रोवाइड कराऊँगा। अगर बीच में कुछ ऐसा होता है जिसके कारण अगर मेरा कहीं पे हो जाएगा तो मैं भी व्यवस्था करवा दूंगा किसी के साथ मिलके, लेकिन मैं आपको डेली एक घंटा दो घंटा पढ़ाने का पढ़ाने का नहीं बोलूँगा, गाइड करने का टाइम निकालूंगा, ठीक है। क्योंकि पढ़ाने का मतलब घमंड हो जाएगा। मैं अपने आप को टीचर नहीं आपका दोस्त समझता हूँ, ठीक है। और क्योंकि आदमी टीचर से ज़्यादा दोस्त पे समझता है, ठीक है। Thank you, bye. उम्मीद करता हूँ आपको यह वीडियो समझ में आया होगा और कंप्लीट syllabus आपको यहाँ से मिला होगा। अगर आपको इसका PDF चाहिए तो PDF मैं वीडियो का डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। अब आपको जो भी सब्जेक्ट का पढ़ना होगा जिस भी सेमेस्टर में आप उस सेमेस्टर को जैसे कि यहाँ पे अपना PDF में डाउनलोड कीजिएगा और उसको स्क्रीनशॉट मारिएगा और उसको अलग से पढ़िएगा। चाहे मैं कहूँगा सबसे बेटर तरीका कि जो भी आपका जिससे सेमेस्टर वन में है आप या फिर थ्री में है या फिर जिसमें भी है, तो सबसे पहले ये जो syllabus है इस syllabus को आप अपना कॉपी में नोट कीजिए, पूरा syllabus को कॉपी में नोट कीजिए। इससे क्या है कि नोट करते टाइम आपको लिखना पड़ेगा और जब आप लिखिएगा तो आपका रिवाइज होगा, ठीक है। बोलिएगा और बोलिएगा तो माइंड में जाएगा। इस तरह से आप सभी को लिखिए एक बार, उसके बाद प्रत्येक टॉपिक को एक एक करके आप गूगल पे सर्च कीजिए या फिर बुक लिए तो बुक पे सर्च कीजिए या फिर गेस पेपर है तो गेस पेपर से सर्च कीजिए, जहाँ से भी है प्रत्येक पॉइंट को पढ़िए। डेफिनेटली दोस्तों आपको फिर कोई फेल नहीं कर पाएगा, किसी का बाप नहीं फेल कर पाएगा, ठीक है। वैसे भी किसी का बाप जाता भी नहीं है ना। चलिए आगे देख लेते हैं। तो आगे हम आपको अगला वीडियो देंगे जिसमें आपको सेमेस्टर वन टू एट में क्या-क्या पढ़ना है, सेमेस्टर एक से लेकर के पूरा एट तक किस सेमेस्टर में कितने सब्जेक्ट होंगे, कौन-कौन सा सब्जेक्ट पढ़ना है, इसके ऊपर एक कंप्लीट वीडियो देंगे, ठीक है। और ये आपका syllabus Ranchi university and nilambar pitambar University यानी कि npu दोनों के लिए काम में देगा, ठीक है, क्योंकि दोनों का syllabus सेम है। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you for watching this video, bye bye, take care.
देखिए आज मैं नहा के ही आ गया हूँ, ठीक है, सॉरी मैं गंजी में हूँ। अगर आप में से बोलता होगा कि, कि यार चेहरा नहीं दिखाता है, तो देख लीजिए भाई एलियन नहीं हूँ, ठीक है, आप ही जैसा हूँ। Thank you, bye, all the best. पढ़ाई कीजिए दोस्तों, कम से कम डेली तीन घंटा पढ़ाई कीजिए अपना कोर्स का, ठीक है, जब आपका एग्ज़ाम कम से कम दो महीना बाद हो, ठीक है। बाकी अपडेट मैं देता रहता हूँ। बाय।